akola 24 news में आपका हार्दिक स्वागत है। हम हिंदुस्तानी, हमें अपना फ़र्ज़ निभाना है। सलाम है बैतपुरा और बाकी नौजवानों को। पूरे विश्व में कोरोना की महामारी शुरू है, जिसकी वजह से हमारे देश पर भी कोरोना का संकट मंडरा रहा है। कोरोना बीमारी की वजह से आए दिन किसी न किसी की मौत हो रही है। ये बीमारी इतनी भयानक है कि किसी को भी अपनी चपेट में ले रही है, जिसके कारण लोग अपने घरों से बाहर नहीं निकल रहे। इस बीमारी में अपने पराये रिश्तेदार पड़ोसी कोई किसी के काम नहीं आ रहा है। लेकिन इस देश में आज भी भाईचारा जिंदा है, जो न किसी जात पात को देखता है, न किसी धर्म को देखता है। आज भी हिंदू मुस्लिम एकता की मिसाल इस देश को अपने आप पर गर्व करने का मौका देती है। ऐसे ही कल अकोला में एक हिंदू समाज के बुजुर्ग की मौत हो गई थी। उनको अकोला कच्ची मेमन जमात की एम्बुलेंस से सरकारी अस्पताल में पहुंचाया गया था, जहां उनकी जांच रिपोर्ट के बाद उन्हें सरकारी अस्पताल द्वारा अंतिम संस्कार के लिए कहा गया। लेकिन मृतक के साथ कोई न होने की वजह से उसे आज दिनांक 24 मई को अकोला की कोरोना योद्धा टीम ने उस बुजुर्ग की लाश को अकोला मेमन कच्ची जमात की एम्बुलेंस में ले जाकर अंतिम संस्कार किया। बता दें कि इस टीम में सभी मुस्लिम नौजवान अपनी जान की परवाह न करते हुए सिर्फ इंसानियत की एक मिसाल दे रहे हैं, जिसमें तनवीर खान, एजाज खान, शेख इरफान, बाबा भाई, जावेद खान, शाहबाज खान, वसीम भाई, समीर भाई, मनपा स्वच्छता अधिकारी श्री राजूरकर साहब ने सरकारी अस्पताल से मोहतमिल शमशान भूमि ले जाकर उसका अंतिम संस्कार किया और कच्ची मेमन जमात के अध्यक्ष जावेद जकरिया की अध्यक्षता में अग्नि वसीम खान, समीर खान ने दी। इस बीच सभी साथी साथ थे। अंतिम संस्कार के बाद टीम योद्धा और कच्ची मेमन जमात के अध्यक्ष जावेद जकरिया ने जाते जाते देश को एक संदेश दिया और बताया कि कुछ राजनीतिक पार्टियों और कुछ भड़काऊ मीडिया में ना आकर अपने आप को रंगों में ना बांटो, एक दूसरे के काम आओ, इंसानियत से बड़ा कोई धर्म नहीं है।
akola 24 news को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें ताकि आपको मिले हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले।